हेलो डियर, आप लोग का M.K.Y. classes YouTube channel पर स्वागत है। बच्चों चलिए आज हम लोग सिद्ध करते हैं। क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि under root five minus three under root three एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है ना बच्चों, चलिए इसको लगाते हैं। तो मान लिया इसको हम लोग हल करने हल करने से पहले देख समझ लीजिए बच्चों कि हमको जो है इसको सिद्ध करना है, अपरिमेय संख्या है। ऐसे तो हम लोग जानते हैं कि अंडर रूट फाइव हुआ और अंडर रूट थ्री हुआ, ऐसे under root two under root seven, ये सब अपरिमेय संख्या होती हैं। लेकिन चलिए इसको सिद्ध करना है। देखिएगा आप लोग, मान लिया मान लिया under root five minus under root three एक एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। तो बच्चों जब इसको हम लोग परिमेय संख्या मान लिए हैं तो इसलिए हम लोग क्या इसको लिख सकते हैं, इसलिए लिख सकते हैं पी बाई क्यू, यही तो है, पी बाई क्यू के रूप में परिमेय संख्या कहते हैं। पी बाई क्यू बराबर under root five minus under root three लिख सकते हैं, लिख सकते हैं जहाँ हम लोग जानते हैं जहाँ पी व क्यू एक सह अभाज्य सह अभाज्य पूर्णांक हैं और, और Q not equal to zero, यही तो परिमेय संख्या की कंडीशन होती है। तो परिमेय संख्या जब इसको हम लोग माने हैं तो इसके बराबर इसको लिख सकते हैं। तो ये बच्चों हमने लिख दिया। तो यहाँ से देखिए बच्चों, अगर ये p बाई इसको अगर हम लोग इधर लाएंगे तो इस माइनस अंडर रूट थ्री को तो ये लिख सकते हैं ऐसे p बाई क्यू प्लस इधर आ जाएगा तो हो जाएगा under root three equal to under root five लिख सकते हैं। तो यहाँ बच्चों जब ये लिख सकते हैं तो यहाँ से अब हम लोग दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे। क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग, यानी p by q plus under root में, सॉरी बच्चों ये अंडर रूट में थ्री है, अंडर रूट में थ्री का होल वर्ग इक्वल टू अंडर रूट में फाइव का होल वर्ग, यानी यहाँ लिख लीजिएगा दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर। तो अब देखो बच्चों जब इसको, तो ये क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाले फार्मूले से तोड़ देंगे इसको, ए प्लस बी का होल स्क्वायर से, तो A square plus B square plus two A B होता है। तो यहाँ से ये हो जाएगा P square upon Q square plus ये इसका स्क्वायर हटेगा तो करड़ी हट जाएगा, ठीक, plus two A B two A, तो ए का माने है बी का माने है, तो पहले हम लोग इसको लिख देते हैं अंडर रूट थ्री, फिर P by Q, two A B हो गया इक्वल टू ये हो जाएगा बच्चों, देखो ये अंडर रूट फाइव है तो अंडर रूट फाइव है तो ये फाइव बचेगा, इसका वर्ग करेंगे। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। अब अब जैसे देखिए ये है पी अपान इतना है, P, P square upon Q square, P square upon Q square, इसको हम लोग इधर करेंगे और इसको इधर ही इसको रहने देंगे। तो ऐसे लिख सकते हैं इसको टू, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं two P by Q, two P by Q into under root three भी लिख सकते हैं, इक्वल टू ये देखिए फाइव है और ये इधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस थ्री और ये इधर जाएगा तो हो जाएगा minus P square upon Q square. बच्चों आ गया होगा समझ में ये, ठीक। और चलिए देखिए आगे इसके बाद इसको हम लोग अब इस तरह करेंगे। अब देखिए ये जो है इसमें से माइनस हो जाएगा तो ये इसको लिखेंगे हम लोग two P upon Q into under root three equal to, और ये माइनस हो जाएगा तो two minus P square upon Q square बचेगा। तो बच्चों यहाँ से एक चीज़ सोचो कि अगर जब हम अंडर रूट थ्री बराबर करेंगे तो ये इतना जो है इसके बटे हो जाएगा, इसके बटे हो जाएगा, और जब इसके बटे होगा तो टू पी अपान क्यू होगा, तो क्यू ऊपर चला जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं क्यू अपान टू पी और ब्रैकेट में two minus P square upon Q square हो जाएगा इतना। ये देखिए इसको जब अंडर रूट थ्री बराबर, और इधर हम लोग लिख सकते हैं under root three, under root three के बराबर हो जाएगा, ये इसमें भाग दी जाएगी इसमें, तो इसमें जब भाग देंगे तो ये टू पी अपान क्यू लिखेंगे तो क्यू ऊपर चला जाएगा, तो यही कंडीशन आएगी बच्चों, ठीक। अब देखिए यहाँ से जो है इसको हम लोग कह सकते हैं, अब यानी ये हो जाएगा, चूँकि देखा जा रहा है कि ये जो कंडीशन देखी जा रही है Q upon two P, Q upon जो है ये वाली कंडीशन, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि P comma Q comma two और ये टू जो है टू नंबर, ठीक है ना, टू पूर्णांक, ये क्या है, पूर्णांक हैं, चूँकि ये सब क्या है, पूर्णांक हैं। देखिए यहाँ पे माना गया था कि पूर्णांक हैं, पूर्णांक हैं, इसलिए, इसलिए, इसलिए हम कह सकते हैं Q upon two P bracket में two minus P square upon Q square एक, एक परिमेय, परिमेय संख्या, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। तब, तब तो ये भी हो जाएगा, जब ये परिमेय संख्या इतना, जब एक परिमेय संख्या है तो अंडर रूट थ्री भी एक परिमेय संख्या होगा, तब, तब ये भी कह सकते हैं, तब अंडर रूट थ्री भी एक परिमेय संख्या, परिमेय संख्या होगा, परिमेय संख्या होगा। तो अब बच्चों देखो, परंतु ये जब परिमेय संख्या होगा, अंडर रूट थ्री भी एक परिमेय संख्या होगा, परंतु इस तथ्य का, परंतु इस तथ्य का विरोधाभास है, विरोधाभास, विरोधाभास है, परंतु इस तथ्य का विरोधाभास है या विरोधाभास प्राप्त होता है, क्योंकि ये देखिए अंडर रूट थ्री तो अपरिमेय संख्या होती है, तो इसका ये परिमेय है तो इसको हम परिमेय कर रहे हैं, लेकिन इसका क्या ये विरोध है, तो वही लिख रहे हैं विरोधाभास है, विरोधाभास है, विरोधाभास है, इसलिए, इसलिए अंडर रूट थ्री एक अपरिमेय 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 संख्या अपरिमेय संख्या है, इसलिए अंडर रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है। तो अतः हम ये कह सकते हैं, अतः अतः under root five minus under root three एक अ सॉरी बच्चों, अपरिमेय अपरिमेय संख्या अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। यही हम लोग को क्या करना था, that proved, यही हम लोग को सिद्ध करना था बच्चों। Thank you बच्चों। अगला क्वेश्चन बच्चों, अब इस एक्सरसाइज की एक्सरसाइज -1C की जितने भी क्वेश्चन हैं, आप लोग जितने क्वेश्चन मैं बताया हूँ, सॉल्व करवाया हूँ, इसके बेस पे आप लोग सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक ना बच्चों। Thank you बच्चों।